Hello friends, welcome to my YouTube channel AIS education. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ignou के दिसंबर 2022 Term End Exam का रिजल्ट आना स्टार्ट हो चुका है और उसका री इवैल्यूएशन फॉर्म भी ignou के द्वारा ओपन कर दिया गया है, जिसके द्वारा आप अपने आंसर स्क्रिप्ट की जो लिख के आए थे उसकी फोटोकॉपी और दोबारा से पेपर चेक दोनों चीज़ें करा सकते हैं। तो इसके लिए पहले टोटल फीस आपकी बता देता हूँ। आपके लिए साढ़े सात सौ रुपये री इवेल्यूएशन के लिए है और hundred rupees photocopy of answer script के लिए है। तो इनमें से जो भी ऑप्शन आप चाहें चूज कर सकते हैं। तो वीडियो हम स्टार्ट करते हैं कि कैसे फॉर्म फिल कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप इंफॉर्मेशन आपको दिखाता हूं। तो बहुत से स्टूडेंट्स रिपोर्ट कर रहे हैं कि प्रॉब्लम आ रही है, तो उनको बताता हूं क्या सॉल्यूशन और कैसे भरना है। सबसे पहले आपको ये लिंक है ignou के ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल है, तो यहाँ पे आप आना है, रजिस्टर ऑनलाइन में री इवेल्युएशन पे आपको क्लिक करना है। री इवेल्युएशन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो री इवेल्युएशन पे क्लिक करते ही फॉर्म ओपन हो जाएगा। फॉर्म के बॉटम में आना, डिक्लेरेशन लिखी है, घोषणा, यहाँ पे आपको टिक करना होगा, ब्लू टिक यहाँ पे करेंगे। फिर आप क्लिक करेंगे I agree and proceed पे। तो I agree and proceed पे जब आप टिक करेंगे तो फिर नया पेज ओपन होता है, जिसके बॉटम में आपको आना है Term End Exam दिसंबर 2022 स्टूडेंट है या फिर जून के हैं, वो आपको चूज करना होगा। इस पर जैसे सिलेक्ट करेंगे, टिक करेंगे, ये पेज ओपन होता है। यहाँ पे आपको अपना इनरोलमेंट नंबर, अपना प्रोग्राम कोड सेलेक्ट करना है और लॉगिन करना है। लॉगिन करते ही आपका रिजल्ट आ गया होगा, तो लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होते ही एक नया पेज आएगा जिसमें फॉर्म आपका ओपन हो जाएगा और आप देख सकते हैं दिसंबर 22 का फॉर्म है जो मैं फिल करके दिखा रहा हूँ, किसी स्टूडेंट का है। तो सेलेक्ट कोर्स पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ जैसे ही क्लिक करेंगे सेलेक्ट कोर्स ऐड रिक्वेस्ट, तो ऐड रिक्वेस्ट करने के बाद आप लोगों का यहाँ पे रिक्वेस्ट ऐड हो जाएगा। इस सबसे बड़ी चीज़ ये है कि भाई साइट में दिक्कत क्या आ रही है। साइट में आप लोगों का जब भी आप कोई क्लिक करते हैं उसके बाद आप 10 मिनट या 5 मिनट फ़ोन को रख दीजिए, नेक्स्ट पेज आपको ओपन मिलेगा। और इसी तरह इनिशियल स्टेप में भी यही हो रहा है, तो इस तरह आपको वेट करना है। और दूसरा, इस प्रॉब्लम को आप ignou की registrar S E D at the rate ignou dot A C dot in पर रिपोर्ट करें, और हम भी इस प्रॉब्लम को रिपोर्ट कर रहे हैं ताकि इसका कोई सॉल्यूशन आ सके, ताकि स्टूडेंट्स का जो टाइम एक्सपायर ना हो, एक मंथ का जो टाइम होता है रिजल्ट डिक्लेरेशन डेट के बाद वो एक्सपायर ना हो और आप इजीली अपना फॉर्म भर सकें। तो इस तरह आपको हर एक स्टेप में पाँच से सात मिनट के लिए वेट करना पड़ रहा है, अभी ये दिक्कत आ रही है। तो इसके लिए मैंने बता दिया, आईग्राम पे भी आप ग्रीवेंस रेज कर सकते हैं, हम भी रेज कर रहे हैं ताकि आपको कोई समस्या ना हो। तो बस इसका अभी तक यही है। फर्दर जैसे ये प्रॉब्लम रेक्टिफाई होगी फिर से एक पूरी वीडियो, लेकिन अभी भी फॉर्म फिलअप किया जा रहा है, मैं आपको बता दूं, लेकिन आपको हर एक स्टेप में पाँच सात मिनट के लिए फ़ोन को एक बार क्लिक करके बिल्कुल नहीं छूना है। तो नेक्स्ट पेज ओपन होता है। इस तरह बहुत धीरे धीरे फॉर्म फिल हो रहा है। आज की वीडियो में यही अपडेट है। फर्दर ignou से जुड़े अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल AIS EDUCATIONS को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें।